So hello guys, और डेली Current Affairs वाले लेक्चर में मैंने आप लोगों को बताया था कि अभी खेल मंत्रालय ने 2020 के लिए राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की घोषणा कर दी है। तो टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में यहां से 100% क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो इस पे हमने आपके रिक्वेस्ट पे कंप्लीट वीडियो बना दिया है, तो चलिए शुरू करते हैं। और हाँ, इस वीडियो का पीडीएफ और इसकी क्विज दोनों आपको अपनी CRACK EXAM application पे मिल जाएगी जल्द ही। एप्लीकेशन अभी तक आपने इंस्टॉल नहीं किया तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो चलो शुरू करते हैं। तो अभी खेल मंत्रालय ने 2020 के लिए राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की घोषणा कर दी है, जैसे कि Rajiv Gandhi Khel Ratna पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार, मेजर ध्यानचंद पुरस्कार, ये सब वन बाय वन डिस्कस करते हैं। पहले हम बात करेंगे Rajiv Gandhi Khel Ratna पुरस्कार की। तो ये भारत में दिया जाने वाला सबसे बड़ा खेल पुरस्कार है और ये खेल के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए हर साल दिया जाता है। और इस बार की खास बात यह है कि इसे पहली बार पांच खिलाड़ियों को दिया जाएगा। अब वो पांच खिलाड़ी कौन-कौन है? रोहित शर्मा, ये आपके क्रिकेटर हैं, और ये रोहित शर्मा से भी याद रखो एक पॉइंट कि Rajiv Gandhi Khel Ratna पुरस्कार पाने वाले ये चौथे नंबर के क्रिकेटर हैं। तो इनसे पहले तीन किन किन को मिल चुका है? सचिन तेंदुलकर को मिल चुका है, एम एस धोनी को मिल चुका है और विराट कोहली को मिल चुका है। तो ये पॉइंट भी इनसे याद रखना, यहां से भी प्रश्न बन सकता है। बाकी मनिका बत्रा है, ये टेबल टेनिस प्लेयर है। मरियप्पन थंगावेलू, ये पैरा एथलीट है, हाई जंपर है बेसिकली ये। विनेश फोगाट, ये रेसलर हैं। और रानी रामपाल, महिला हॉकी टीम की कैप्टन है ये रानी रामपाल। तो ये पांच नाम तो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको रट लेने हैं। रोहित शर्मा, मनिका बत्रा, मरियप्पन थंगावेलू, विनेश फोगाट और रानी रामपाल का नाम। अच्छा, अब अगर आपसे पूछा जाए सबसे पहले ये कब और किसको मिला था Rajiv Gandhi Khel Ratna पुरस्कार, तो ये भी याद रखो सबसे पहले दिया गया था 1991 में। किसको मिला था? तो शतरंज प्लेयर है हमारे पहले ग्रैंड मास्टर विश्वनाथ आनंद को। अच्छा, विश्वनाथ आनंद के नाम से एक प्रश्न मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगा। अभी कुछ समय पहले इनकी एक ऑटोबायोग्राफी आई थी, उसका नाम आप लोगों को बताना है नीचे कमेंट बॉक्स में अगर पता है तो। अगर इस प्रश्न का आंसर आप लोगों ने कर दिया, इसका मतलब आप लोगों का Current Affairs काफी बढ़िया है। आप सिंसियरली डेली Current Affairs पढ़ते हो, क्योंकि कई बार मैं आपको बता चुका हूं। और अगर आपको ये बुक का नाम नहीं पता है तो नाम पता होना चाहिए था, सीरियसली आपको और ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि ये Current Affairs से रिलेटेड ही प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूँ। बाकी 2019 में दो जनों को मिला था ये, बजरंग पूनिया को जो कि पहलवान है और दीपा मलिक को जो कि पैरा एथलीट है। वैसे अभी इन्होंने संन्यास ले लिया है। तो ये तो बात हो गई Rajiv Gandhi Khel Ratna पुरस्कार की। अब अर्जुन अवार्ड्स की बात करेंगे तो ये खिलाड़ियों को दिया जाने वाला एक पुरस्कार है जो कि भारत सरकार के द्वारा खेल के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए दिया जाता है। इसकी शुरुआत हुई थी 1961 में और 2020 में कितने खिलाड़ियों को ये दिया जाएगा तो ये याद रखना है 27 खिलाड़ियों को।
अच्छा, अब यहाँ से एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है। दो खिलाड़ियों के नाम Arjuna Award की सूची से हटा दिए गए थे, वरना लिस्ट में तो 29 प्लेयर को दिया जाना था यह अवार्ड। अब वो दो खिलाड़ी कौन-कौन है जिनके नाम लिस्ट से हटा दिए गए, तो वो नाम आपको याद रखने हैं। एक तो है साक्षी मलिक और एक है मीराबाई चानू। तो टोटल कितने खिलाड़ियों को दिया गया? 27 खिलाड़ियों को। 27 खिलाड़ियों के नाम याद रखना तो मुश्किल है देखो, तो जो मैं आपको लिस्ट दे रहा हूँ एक बार देखो, नाम तो आपको सभी के रीड करने हैं, और डेली अगर आप लोग Current Affairs पढ़ते होंगे तो इसमें से बहुत से ऐसे नाम होंगे जो आपने कई बार सुन रखे हैं, मतलब आपके माइंड में वो नाम फीड है पहले से। जब आप उनको पढ़ोगे ना तो वो नाम नया नया सा नहीं लगेगा आपको। तो इसीलिए मैंने आप लोगों को कहा है कि नाम तो सारे आपको रीड करने हैं। इसका मतलब जो नाम आपके माइंड में पहले से फीड है उनको याद करने में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। केवल इतना याद रखना है कि इनको ये वाला अवार्ड मिला है। जैसे कि आ, मैं आपको बताऊं, एक तो दूती चंद का नाम आपको याद हो जाएगा, विशेष भृगुवंशी का नाम भी मैंने आपको बताया था, ईशांत शर्मा क्रिकेटर हैं ये, दीप्ति शर्मा क्रिकेटर हैं, ये भी नाम आपके माइंड में पहले से फीड है। एक दत्तू भोकानल का नाम भी याद रखो, रोइंग प्लेयर हैं ये। मनु भाकर, सौरभ चौधरी, ये नाम आपने ज़रूर सुने होंगे, जब भी शूटिंग कंपटीशन होता है तो उनको अवार्ड मिलता ही मिलता है। बाकी दिव्या काकरन का नाम भी याद रखो आप, तो कम से कम इतने नाम तो आप याद रखें। बाकी द्रोणाचार्य पुरस्कार की बात करेंगे तो खेल के क्षेत्र में उत्कृष्ट कोचों को प्रदान किया जाता है, मतलब भारत में प्रतिभाशाली कोचों को प्रदान किया जाने वाला पुरस्कार है ये। अब इसे भी दो कैटेगरी में बांटा गया, लाइफ टाइम श्रेणी में और नियमित श्रेणी में, यानी कि रेगुलर कैटेगरी में। लाइफ टाइम श्रेणी में आठ कोचों को मिलेगा ये और नियमित श्रेणी में पांच कोचों को मिलेगा ये। अब वो आठ कोच एक बार नाम रीड कर लेंगे आप, जैसे कि धर्मेंद्र तिवारी तीरंदाजी में, कृष्ण कुमार हुड्डा कबड्डी में, नरेश कुमार टेनिस में, ओम प्रकाश दहिया ये भी याद रख लो कुश्ती में, ये ध्यान रख लो। और नियमित श्रेणी में पांच को मिलेगा ये, जैसे कि जूड फेलिक्स सेबेस्टियन हॉकी में, एक जसपाल राणा ये भी नाम याद रखो शूटिंग में मिलेगा इनको, गौरव खन्ना पैरा बैडमिंटन में। यहाँ से जसपाल राणा का नाम आप याद रखो, ये नाम इंपॉर्टेंट है। बाकी मेजर ध्यानचंद पुरस्कार की बात करेंगे, इस पुरस्कार की शुरुआत हुई थी 2002 में और ये खेल के क्षेत्र में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार है और इस पुरस्कार से खेल में अपने जीवन काल के दौरान उपलब्धि प्राप्त करने वाले खिलाड़ियों को सम्मानित किया जाता है इस पुरस्कार से। और आपको पता है इस पुरस्कार का नाम महान हॉकी प्लेयर मेजर ध्यानचंद जी के नाम पर रखा गया था और अभी इनकी जयंती भी आने वाली है 29 अगस्त को, जिस दिन हम नेशनल स्पोर्ट्स डे के रूप में मनाते हैं। तो ये पॉइंट भी आप याद रखो, पूछ लिया जाता है कई बार, डेज वाला प्रश्न बनता है तो कि नेशनल स्पोर्ट्स डे कब मनाया जाता है, 29 अगस्त। अच्छा, 2020 में कितने खिलाड़ियों को ये सम्मान मिलेगा, तो 15 खिलाड़ियों को। और 15 खिलाड़ियों के लिए भी मैं वही कहूँगा कि एक बार सारे खिलाड़ियों के नाम आप रीड करें, जैसे कि कुलदीप सिंह भुल्लर एथलेटिक्स में, सुखविंदर सिंह संधू नाम याद रह जाएगा आपको, मनप्रीत सिंह का नाम याद रखें कबड्डी में। एक तो देखो ये मनप्रीत सिंह है और आप यहाँ पे देखो मंजीत सिंह है, तो ये दोनों आपको याद रह जाएंगे। एक तो मनप्रीत सिंह थे कबड्डी से और मंजीत सिंह है रोइंग में। और यहाँ पे एक देखो पूरी लिस्ट में एक ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको मरणोपरांत ये पुरस्कार मिल रहा है, तो उनका नाम इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर आप मेरे से इंपॉर्टेंट नाम पूछोगे तो मैं आपको ये बताऊंगा, सचिन नाग का नाम याद रखो, तैराकी के क्षेत्र में मिलेगा इनको। बाकी राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार भी दिए गए और ये पुरस्कार कॉरपोरेट संस्थाओं को, चाहे वो प्राइवेट हो या सरकारी हो, और ये ऐसे व्यक्तियों को दिया जाता है जिन्होंने खेल को बढ़ावा देने और उनके विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई हो। तो ये लिस्ट मैं आपको शो कर रहा हूँ, जैसे कि उभरती हुई युवा प्रतिभा की पहचान कराना और उसे शिक्षित करने के मामले में दो इंस्टीट्यूट को यह अवार्ड मिला है, एक तो लक्ष्य इंस्टीट्यूट और आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट को। बाकी और भी अलग अलग कैटेगरी में ये अवार्ड दिए गए हैं। आप यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या वीडियो को पॉज करके इसको रीड कर सकते हैं। अच्छा, खेल मंत्रालय के द्वारा एक और ट्रॉफी की घोषणा की गई है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी, जिसे माका ट्रॉफी भी बोलते हैं। और ये ट्रॉफी इंटर यूनिवर्सिटी टूर्नामेंट में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाली यूनिवर्सिटी को दी जाती है। तो 2020 के लिए ये ट्रॉफी दी जाएगी पंजाब यूनिवर्सिटी को, जो कि चंडीगढ़ में है। अच्छा, पंजाब यूनिवर्सिटी से आपको कुछ याद आया क्या? 2020 में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का जो पहला संस्करण हुआ था, कहाँ पे हुआ था बताओ? उड़ीसा के भुवनेश्वर में हुआ था। तो उसमें टॉप किया था पंजाब यूनिवर्सिटी ने, तो वहां पे भी आपने इसके बारे में पढ़ा था। तो इस तरह से चीजों को आप लिंक कर करके याद रखो, आपको मैक्सिमम चीजें तो ऑटोमेटिकली याद हो जाएगी, मतलब आधी चीजें तो आपके दिमाग में वैसे ही फीड है, बस आपको उनसे लिंक करने की जरूरत है। तो चीजों को याद रखना आसान हो जाता है इससे। और अगर हमारा डेली Current Affairs का लेक्चर आप लोग पढ़ते होंगे तो मैं आपको इसी तरह से पढ़ाता हूं हर क्वेश्चन को। अच्छा, इसी तरह से एक और पुरस्कार के बारे में ध्यान रखो, Tenzing Norgay national adventure awards 2019 ये भी दिए गए हैं। और ये पुरस्कार देश के लोगों के बीच रोमांच की भावना को मान्यता देने के लिए दिया जाता है। ये भी आठ खिलाड़ियों को दिया गया, इनके नाम आप देख सकते हो और इनकी कैटेगरी आप देख सकते हो। बाकी इनमें से भी आप ये नाम ध्यान रख लो, स्वर्गीय श्री मगन बिस्सा, मरणोपरांत इनको मिलेगा ये लाइफ टाइम अचीवमेंट कैटेगरी में। Tenzing Norgay national adventure award 2019 की बात कर रहे हैं। अच्छा, इन खिलाड़ियों को जो ये अवार्ड मिले हैं तो इनमें कितनी राशि इनको दी जाती है, ये प्रश्न भी आपसे कई बार एग्जाम में पूछा जाता है और इस बार तो स्पेशली पूछा जाएगा क्योंकि इस बार जो विजेता राशि है उसमें चेंजेस किए गए हैं। तो मैं आपको बता देता हूं, Rajiv Gandhi Khel Ratna पुरस्कार में मैं आपको पहले भी बताऊंगा पहले कितना दिया जाता था और अब कितना दिया जाएगा। तो Rajiv Gandhi Khel Ratna पुरस्कार में पहले जो इनामी राशि मिलती थी वो थी 7.5 लाख रुपीस, तो अब मिलती है 25 लाख रुपए, मतलब अब से 25 लाख रुपए दिए जा रहे हैं। जैसे कि आपको Rajiv Gandhi Khel Ratna पुरस्कार मिल रहा है, अभी 2020 का आपको मिल रहा है तो आपको 25 लाख रुपए मिलेंगे। इससे पहले अगर आपको मिला था तो आपको साढ़े सात लाख रुपए मिला करते थे। उसी तरह से अगर आपको Arjun Award मिल रहा है तो पहले आपको पांच लाख रुपए मिला करते थे, अब आपको मिलेंगे पंद्रह लाख रुपए। Dronacharya अवार्ड की बात करेंगे तो दो कैटेगरी हम लोगों ने देखी थी, लाइफ टाइम कैटेगरी और रेगुलर कैटेगरी। तो इन दोनों का अलग अलग है। अगर लाइफ टाइम कैटेगरी में आपको dronacharya award मिल रहा है तो आपको अब पंद्रह लाख रुपए मिलेंगे, पहले पांच लाख रुपए मिला करते थे। और रेगुलर कैटेगरी में अब आपको 10 लाख रुपए मिलेंगे। पहले तो 5 लाख ही मिला करते थे, पहले दोनों में सेम था, 5-5 लाख रुपए, लेकिन अब लाइफ टाइम कैटेगरी में तो 15 लाख हो गए हैं, रेगुलर कैटेगरी में 10 लाख रुपए हो गए हैं। बाकी ध्यानचंद अवार्ड की बात करेंगे तो पहले इसमें 5 लाख ही मिला करते थे, लेकिन अब 10 लाख रुपए मिला करेंगे। तो विजेताओं की राशि बढ़ा करके ये कर दी गई है, ये मैंने आपको बता दिया, इसको ध्यान रखना। अच्छा, जो अभी तक हम लोगों ने थ्योरी पढ़ी है, अब उसके बेसिस पे कुछ एमसीक्यू भी लगा लेते हैं ताकि थोड़ी सी हमारी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आपको समझ में आएगा कि किस तरह से क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं। तो पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, आपको बताना है किस भारतीय क्रिकेटर को 2020 में Rajiv Gandhi Khel Ratna पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो आंसर क्या होगा इसका? रोहित शर्मा। और रोहित शर्मा चौथे भारतीय क्रिकेटर बने हैं ये अवार्ड पाने वाले, बाकी तीन सचिन, विराट कोहली और महेंद्र सिंह धोनी। फिर अगला प्रश्न है, किस पैरा एथलीट को 2020 में Rajiv Gandhi Khel Ratna पुरस्कार के लिए सम्मानित किया गया? तो पैरा एथलीट की बात हो रही है, तो आंसर होगा मरियप्पन थंगावेलु, हाई जंपर हैं ये। फिर अगला प्रश्न देखिए कि रानी रामपाल को 2020 Rajiv Gandhi Khel Ratna पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, इनका संबंध किस खेल से है? तो देखो, प्रश्न फ्रेमिंग करना आप सीखो यहाँ पे कि प्रश्न किस किस तरह से आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसीलिए हम प्रश्न लगा रहे हैं ताकि आपको आइडिया लगे। प्रश्न घुमा दिया यहाँ पे, अब आपको आंसर बता दिया कि 2020 में Rajiv Gandhi Khel Ratna पुरस्कार किसको मिला? रानी रामपाल को मिला, मतलब 5 में से एक है ये। और आपसे उल्टा पूछ लिया कि ये किस खेल से संबंध रखती हैं, तो ये हॉकी प्लेयर हैं, आपकी महिला हॉकी टीम की कैप्टन है ये। तो इस तरह से भी आपको क्वेश्चन को बनाना आना चाहिए। फिर है 2020 में कितने खिलाड़ियों को Rajiv Gandhi Khel Ratna पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो जानते ही हो, पहली बार 5 को मिला है ये। फिर अगला प्रश्न है 2020 में कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार दिया गया? तो दिया तो 29 को जाना था, लेकिन 2 को लिस्ट से हटा दिया, तो दिया कितनों को गया ये पूछा जा रहा है, 27 को। अच्छा, प्रश्न तो ऐसे भी पूछा जा सकता है कि किन दो के नाम हटा दिए हैं, तो वो नाम भी याद रखना, मैंने आपको बताए थे, साक्षी मलिक और मीराबाई चानू। चलो मेरा प्रश्न आपसे ये रहेगा कि साक्षी मलिक और मीराबाई चानू ये किस खेल से संबंध रखती हैं? तो देखो प्रश्न ये भी बन सकता है और मैं चाहूंगा इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिखें, क्योंकि आप लिखोगे, अगर आपको नहीं आता तो आप सर्च करके लिखोगे तो वो आपको इस बहाने याद तो हो जाएंगे। फिर अगला प्रश्न देखिए, दत्तू भोकानल का संबंध किससे है? तो आंसर होगा रोइंग प्लेयर हैं। और इस बार कौन सा पुरस्कार मिल रहा है इनको? Arjuna Award मिल रहा है इनको। फिर अगला प्रश्न क्या है, किसे 2020 में Arjuna Award नहीं मिला? नहीं मिला पूछा जा रहा है, ध्यान से सुनना। तो दूती चंद को मिला है, दीप्ति शर्मा को मिला है, ईशांत शर्मा को मिला है, मनप्रीत सिंह, आपको याद होगा मैंने दो मिलते जुलते आपको नाम बताए थे, मनजीत सिंह और मनप्रीत सिंह। फिर अगला प्रश्न है, दिव्या काकरन को किस सम्मान से सम्मानित किया गया? दिव्या काकरन को Arjuna Award मिला था, ये याद रखना है आप। और अगर आपसे पूछ लिया जाए इनका संबंध किस खेल से है, तो रेसलिंग से, कुश्ती प्लेयर हैं ये।
फिर अगला प्रश्न भी इसी तरह से है कि जसपाल राणा, इनको कौन सा सम्मान मिला है? द्रोणाचार्य पुरस्कार मिला है। मैंने इंपॉर्टेंट नाम बताया था आपको, ये द्रोणाचार्य पुरस्कार मिला है। जसपाल राणा का नाम आपको याद रखना है। और किस कैटेगरी में? रेगुलर कैटेगरी में इनको ये अवार्ड मिला है, शूटिंग में, ये भी याद रखो। बात की सचिन नाग, इन्हें कौन सा सम्मान मिला है? मेजर ध्यानचंद पुरस्कार मिला है। मैंने आपको ये नाम भी इंपॉर्टेंट बताया था क्योंकि मरणोपरांत इनको ये अवार्ड मिल रहा है, सचिन नाग। फिर अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि 2020 में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी ये किसे दी जाएगी? पंजाब यूनिवर्सिटी को। और इसी ट्रॉफी को माका ट्रॉफी के नाम से भी जाना जाता है। फिर अगला प्रश्न है, Rajiv Gandhi Khel Ratna पुरस्कार 2020 प्राप्त करने वाले खिलाड़ियों को नई विजेता राशि जो मिलेगी वो कितनी होगी? तो अब जो मिलेगी वो बढ़ करके वो होगी 25 लाख रुपए। फिर है अर्जुन पुरस्कार 2020 प्राप्त करने वाले खिलाड़ियों को नई विजेता राशि कितनी मिलेगी? तो इनको मिलेगी 15 लाख रुपए। फिर ध्यानचंद पुरस्कार प्राप्त करने वाले खिलाड़ियों को जो नई विजेता राशि मिलेगी वो कितनी मिलेगी? इनको भी मिलेगी। बाकी द्रोणाचार्य पुरस्कार वालों को कितनी मिलेगी? 10 लाख रुपए मिलेगी। तो इस तरह से ये हमने ऑब्जेक्टिव भी लगा लिए ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाए किस तरह से प्रश्न फ्रेम हो सकते हैं। और ये जो राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 है, अभी 29 अगस्त को राष्ट्रपति भवन में वर्चुअली दिए जाएंगे कोरोना वायरस के कारण। तो गाइज ये था हमारा छोटा सा वीडियो इस छोटे से टॉपिक पे, छोटा है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो अगर पसंद आता है तो इसे लाइक जरूर करके जाना, लाइक करना मत भूलना, और इसे अपने दोस्तों के साथ में आपको इसको शेयर जरूर करना है, कम से कम दो दोस्तों के साथ और एक स्टडी ग्रुप में इसको शेयर जरूर करना है आपको। Thank you guys.